एक कॉफी काफ़ी भारी पढ़ गई राखी सावंत के उपर कैसे बताती हूँ ए गाइस तिस इस मी अशी आप देख रहे हैं बॉलिवूद स्पाई लाइक, सब्सक्राइब, हिद दी बेल आइकन अगर आप अपडेटिट रहना चाते हैं बिग बॉस सीजन 14 में जो कुछ भी हो रहा है उस से और आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं इंस्टेग्राइम अकाउंट पर ड्रामा.डीवा के नाम से हूँ मैं वहाँ पर देखी क्या है ना कि घर के अंदर जो राशन पानी वाला टास था वह फाइनली फिनिश हो चुका है और सौ यूनिट्स कॉंप्रोमाइस करके राखी साउंट ने ली थी कॉफी पर ये कॉफी जो है इन्होंने अकेले नहीं पी इन्होंने सब लोगों को पिलाई है और इसकी वज़े से बिग बॉस ने दिया है उन्हें पनिश्मिंट और कॉफी को वापस ले लिया गया है इसी के उपर एक बवाल और एक सवाल खड़ा हुआ है और बवाल ये है कि यहाँ पर राखी साउंट से जब कॉफी वापस ले ली गई तब रुभीना ने राखी साउंट को ये कहा कि आपको हमको चुपचाप याने कि निकीतंबोली, अभिना वार रुभिना को चुपचाप कॉफी पिलानी चाहिए थी किसी को भी बताना नहीं चाहिए था आपने दूसरी टीम वालों को कॉफी पिलाई इसलिए मुद्दा बना और मुद्दा बनते ही बिग बॉस जो है वो आपकी कॉफी ले करके चले गए ये तो रहा बवाल अब सवाल मेरे मन में ये है कि राखी साउंट ने जीती थी कॉफी या फिर ली थी कॉफी कॉफी तो सारे घर वालों में डिस्टुब्यूट हुई है And as per my understanding बिग बॉस ने ये कॉफी फिर से इसलिए ली है क्योंकि टेक्निकली उनको सारे घर वालों में इस कॉफी को نہیں बात ना था नहीं तो निकी ने जो टास्क में बरगर घाया था या फिर चाय पी थी एक्सेक्टरा एक्सेक्टरा वो वो सारी चीज़े दूसरों को भी तो बाट सकती थी उन्होंने नहीं बाटी थी और इसी वज़े से बिग बॉस ने राकी सांथ की कॉफी भी वापस ले ली पर यहाँ पर एक चीज मुझे काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग लगे कि कैसे रुबीना जो है वो अपने टीम मेट्स को और खुद को सुम्ड़ी में से निकालने की कोशिश कर रही है इसलिए मेरे मन में ये सवाल आया है कि क्या वाके में राकी सांथ को ये चालाकी करनी चाहिए थी कि सिफ अपने टीम मेंबर्स को कॉफी पिलानी चाहिए थी मतलब जो घर में रियल टीम मेंबर्स है उनके निकी, राकी, अबिना, वन, उबिना उनको पिलानी चाहिए थी तो क्या उनकी कॉफी बच जाती? यह कॉफी तो काफी गॉजिंग हो गई, राइट? आप उमें बताईए, what do you think about this statement? Do let us know in the comments section. देखते जाएए, Bollywood spy, मेरा नाम है यशी.